दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ABC coaching YouTube channel में। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? आशा है कि स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों इस वीडियो में class 11 subject english core की मॉडल सेट का कंप्लीट आंसर देखने वाले हैं, जो कि jac board की तरफ से जारी किया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें और इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन है ना, उन सभी को आप अपने कॉपी में जो है नोट कर लीजिए, इसको अच्छे से जो है रिविजन कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपकी मॉडल पेपर से ही आते हैं। इसको आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, प्यारा सा कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। उससे पहले इसके एक सामान्य निर्देश को भी देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने जिस तरीके से आपको बताया था कि सभी विषय में जो है फुल मार्क जो है आप लोगों का चालीस रहने वाला है। प्रत्येक जो है प्रश्नों की संख्या आप लोगों को विषय में जो है चालीस मिलने वाली है और सभी प्रश्न जो है एक अंक का होगा और चार चार आप लोगों को विकल्प दिए जाएंगे। जो सही विकल्प होगा उसको ओएमआर शीट को ओएमआर शीट में जो है अच्छे से गोले को काला करके आपको उत्तर देना है। और दोस्तों याद रहे कि गोले को काला करते समय ओएमआर शीट में थोड़ी सी भी इधर उधर जो है गंदी गंदा नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका रिजल्ट जो है पूरी तरह से रद्द कर दिया जाएगा। इन बातों का आप लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, Read the following passage carefully and answer the question from one to five। यानी कहता है कि इस पैसेज को आप लोगों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो प्रश्न दिए गए हैं प्रश्न संख्या एक से पाँच तक, इसका आंसर आप लोगों को इसी में से बताना है, ठीक है, चयनित करना है। तो देखिए इसका जो है पैसेज को आप पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हातिम ताई के बारे में यहाँ पे पैसेज दी गई है, इसको आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए इसका क्वेश्चन आंसर की चलते हैं। तो देखिए सबसे पहला सवाल यहाँ दिया गया है, who defected who defected the tried king of Yemen. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Hatim Tai's great grandfather, option C इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि Hatim Tai was the king of, तो इसका आंसर हो जाएगा यमेन, ठीक है। यमेन जो है यानी कि <clears throat> देखिए येमेन से ना हातिम ताई जो हातिम ताई जो कहाँ का किंग था यानी राजा था, यामीन का था, तो वो राजकुमार था पहले, उसके बाद ये, ये राजा बना था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि what happen after Hatim Tai was born. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, he refuse to take his feet, ठीक है। इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला सवाल चौथा नंबर है कि who were called to study the birth cart of Hatim. तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? नर्सेस, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट सवाल है पांचवा नंबर कि who who took the charge of the children born on the same day as Hatim. तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हातिम्स फादर, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है छठा नंबर, देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, देखिए अब्रीवेशंस, ठीक है, यहाँ पे देखिए abbreviations are fairly use in, तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? नोट मेकिंग, ठीक है। ये कई बार एग्जाम के लिए जो है पूछा गया है, इसको अच्छे अच्छे से रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल नेक्स्ट सवाल जो है सातवां नंबर दिया गया है कि which of the following is not A part of summary writing. तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं, क्योंकि इसको मैंने कई बार बताया है, क्योंकि extract word from the text होता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे आठवां नंबर दिया गया कि what is writing, what is written at the beginning to a article. कहना कहता है कि एक आर्टिकल की शुरुआत में हम सबसे पहले क्या करते हैं, क्या लिखते हैं। तो दोस्तों किससे लिखते हैं, टाइटल से ना लिखते हैं, तो ऑप्शन बी इसका सटीक आंसर होगा, टाइटल। ठीक है, अगला प्रश्न जो है नौ नंबर है कि article are not means of, तो इसका आंसर जाएगा लॉ बुक्स। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि which of the following is not of component of a letter to editor. तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, इसको मैंने कई बार आप लोगों को बताया था कि जब हम लेटर को लिखते हैं या एडिटर लेटर टू एडिटर लिखते हैं तो हम टाइटल से शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टाइटल, ऑप्शन नंबर ए इसका सटीक आंसर होगा। अगला प्रश्न जो है दिया गया कि in report writing narration of the event is always written in. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इमीडिएट पास्ट फॉर्म। ठीक है, इसको याद रखें। अगला प्रश्न जो है दिया है बारह नंबर कि ही we should not include dash in report writing. तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, personal comment. Personal complaint comment जो है हम इंक्लूड नहीं करते हैं, इसमें नहीं जोड़ते हैं रिपोर्ट राइटिंग में। ठीक है, अगला प्रश्न जो है तेरह नंबर है कि many teachers complain about their students day. तो दोस्तों यहाँ पे जो डैश में दिया गया है ना, इसमें आपको क्या भरना है बच्चों, आप मुझे कमेंट करके बताओ, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने कई बार आप लोगों को बताया हुआ है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे दीज हो जाएगा, these day. ठीक है, क्या हो जाएगा, these day हो जाएगा। तो अब यहाँ पे दीज कहाँ पे है, ऑप्शन बी में है, तो यही आपका सटीक आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न जो है चौदह नंबर है कि Ravi is not at home, he dash out playing football. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, he is हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा, he is. ठीक है, याद रखें he is, तो he is यहाँ पे हो जाएगा। देखिए जरा ध्यान दीजिएगा, चौदह का कितना हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, याद रखें। अगला प्रश्न है कि if I were you I dash not do it. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हो जाएगा वुल्ड। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी सही आंसर होगा, यहाँ पे I would not do it. ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल सोलह नंबर दिया गया कि चूज the, देखिए grammatically correct sentence for the given jumble word. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा, कई बार मैंने बताया था, इसका आंसर होता है his duty is expected to do everyone. Option C जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है सत्रह नंबर की which one of the following sentence is in the passive voice. तो इसमें जो है पैसिव वॉइस को एकदम सटीक ढूंढना है। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, the room was clean by Sudhanshu, यानी कि सुधांशु के द्वारा जो है कमरे को जो है साफ किया गया है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सटीक आंसर होगा।
नेक्स्ट है the correct passive voice of the librarian gave me book. तो यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, लाइब्रेरियन गेव मी बुक क्या कहता है कि मुझे जो है लाइब्रेरियन के द्वारा जो है किताब दिया गया है। तो अब इसको जो है पैसिव वॉइस में हमको करेक्ट मतलब बदलना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसको भी मैंने आप लोगों को बताया था ना, तो इसका आंसर हो जाएगा I was given a book by the librarian. तो ऑप्शन ए इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल है उन्नीस नंबर कि what were the children taught at the village school. तो दोस्तों इसका भी आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा प्लेयर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है बीस नंबर की what will the author grandmother feed the probe with, एस्प्रोब with. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ब्रेड। ठीक है, याद रखें ऑप्शन ए इसका सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है इक्कीस नंबर दिया है, देखिए Kusawat Singh's, Kusawat Singh's grandfather was an old man who would who used to wear dash. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, बिग टर्बन, ऑप्शन बी इसका सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट है the length of the Viveka, देखिए विवेकर वाज डैश। तो बच्चों इसका आंसर क्या होगा, ये तो आप लोगों को पहले पता था क्योंकि ये तो बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है और मैंने पहले भी आप लोगों को इसका जो है आंसर दिया हुआ था। इसका आंसर तेईस मीटर होता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन ए जो है इसका सटीक आंसर होगा, इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए। नेक्स्ट सवाल दिया गया है तेईस नंबर की what was वो डॉजी लास्ट पेंटिंग। तो डॉजिस का लास्ट पेंटिंग क्या है बच्चों, तो इसका आंसर हो जाएगा a painting of the landscape. ठीक है, ये हो जाएगा लैंडस्केप, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट है चौबीस नंबर की who discovered टस्ट टॉम। टस्ट टॉम क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, Howard Crater, Howard Crater, option D इसका सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल पच्चीस नंबर है कि the cardboard saw the pictures of, तो इसका आंसर होगा option number D poet's mother and her two queens. ठीक है, ये ऑप्शन नंबर कजन्स हो जाएगा। देखिए यहाँ पे poet's mothers and her two cousins हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल छब्बीस नंबर है कि what is the meaning of the fair poem of earth. तो इसका आंसर होगा option number B rain given the same pleasures to us to to earth as the poem give gives to human. Option B इसका जो है सही आंसर होगा, सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए सत्ताईस नंबर दिया गया है कि which month of year is described in the poem the Lamberm tops. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसका आंसर हो जाएगा, जरा ध्यान देंगे कि यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, कहता है कि which month यानी कौन सा महीना, ठीक है, इस इस वर्ष के कौन से महीने में ये जो है डिस्क्राइब होता है ये पोएम पोएम के अनुसार the lemurs top. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जुलाई। ठीक है, याद रखेंगे जुलाई। चलिए नेक्स्ट सवाल दिया है अट्ठाईस नंबर, कहता है what is hidden in in an infant's fake, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सटीक आंसर होगा लॉस्ट चाइल्डहुड, ठीक है, ये ऑप्शन डी इसका सटीक आंसर होगा, इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला सवाल है according to the poem father to son who have lived in the same house of years, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा फादर एंड टेंशन, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा पिता और दस बच्चे, दस बेटा, तो यहाँ वो दस सन है, यहाँ टेंशन में पढ़ दी थी, यहाँ पे दस सन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फादर एंड बेटा, ठीक है, यानी पिता और बेटा। चलिए अगला सवाल देखिए तीस नंबर दिया गया है, देखिए दिया है सानसुई, ठीक है, सानसुई लिटरेटली मीन मीन्स, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, माउंटेन वाटर, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न है कि tap tap love is a boy of, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि सोलह ईयर का, ठीक है, यानी कि सौ साल, सोलह साल का जो है टेपलॉव था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर दिया गया है, देखिए क्या दिया है, प्रोफेसर्स पर, ठीक है, प्रोफेसर गेटोंडे, प्रोफेसर गेटोंडे इंटा इंटरडेड इंटरटेड फोर बेल्स building to meet his, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सन, ठीक है, याद रखें। अगला है कि where did the narrator Nick Middle Middleton meet Norbu, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, डार्चन, डार्चन हो जाएगा ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर। अगला सवाल चौंतीस नंबर है कि what was mother's desire, मसस मदर्स डिजायर हो जाएगा, देखिए मॉरेट्स डिजायर जो होगा, तो यहाँ पे देखिए वाट है क्या, ठीक है, तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number C to drive a horse, ठीक है, ये ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला पैंतीस नंबर है the narrator daughter of Mrs, ठीक है, एस विजिट the address, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए हो जाएगा, नंबर फोर्टी सिक्स मार्कोनी स्ट्रीट, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है, मार्कोनी स्ट्रीट, तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही सही आंसर होगा। अगला सवाल छत्तीस नंबर दिया गया कि where did Ranga go to study, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा बैंगलोर, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि who was एस्टन हिस्ट्री टीचर, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मिस्टर ब्रून, ठीक है, याद रखें। अगला सवाल अड़तीस नंबर दिया गया कि dash was strong and dominate dominating, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मिस्टर, देखिए मिसेस यहाँ पे है ना, मिसेस फैटजार्लीज, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर ए इसका सटीक आंसर होगा। अगला सवाल है कि Shahid suffered to suffered of which disease, तो यहाँ पे बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कैंसर, ठीक है। अगला प्रश्न जो है चालीसवां नंबर दिया गया कि who was एनवर्ड मेंशन, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ए टीचर, ठीक है। इस वीडियो में मैंने जो है चालीस क्वेश्चन के आप लोग को आंसर बता दिए हैं। इस वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, इसको अच्छे से आप लोग तैयार कर लीजिएगा।